Please subscribe, press the bell icon.
Hello friends, Nisha creation channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही प्यारा सा और इजी डोरमैट बनाकर बताऊंगी। ये मैं दुपट्टा से बना रही हूँ। आप चाहें तो इसमें साड़ी, सूट या पुराने कपड़े यूज कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक अंगूर की यानी एक उंगली की मोटाई से इसकी जो कटिंग है वो कर ली है। तो दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा छोड़ देना है और इस तरह से कटिंग करते हुए देखिए यहाँ पर इस तरह से मोटा पतला आप कर देख सकते हैं। और जिस हिसाब की आपकी सिलाइयाँ हैं उसी हिसाब से आप इसकी कटिंग कर लीजिएगा। तो मैंने इसे पूरा कटिंग कर लिया है। अब इसका गोला बनाएंगे। तो गोला बना लेते हैं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। बहुत आसान तरीके से मैं आपको डोरमैट बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने ये और भी कपड़े इस तरह से निकाल लिए हैं। ये सारे के सारे दुपट्टा हैं, लेकिन ये सभी पतले हो गए थे तो इसमें हमने दूसरी कपड़े को यूज़ कर लिया है। तो यहाँ पर मैं अब फंदे डाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं किस तरह से फंदे डालेंगे। इस तरह से सिलाई को पैर से पकड़ लिया है और एक एक करके हमने फंदे डाल लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने इक्यावन फंदे डाले हैं। आप चौड़ाई के हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो ये सीधा सीधा हमें बनाना है क्योंकि डोरमैट है, किसी तरीके से भी आप डिज़ाइन इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इक्यावन फंदे डालने के बाद में अब इसकी निटिंग करना शुरू करेंगे। तो ये देखिए, उल्टी उल्टी सभी सिलाइयाँ बुनेंगे इस तरह से। बिगनर्स हैं यानी आप न्यू बुनने वाले हैं तब भी आप इस डोरमैट को आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए, एक एक फंदा हम इस तरह से बुनेंगे। इसी तरह से आपको पूरी सिलाई को बुनते जाना है। ये हमारी पहली सिलाई है, थोड़ा टाइट फंदे हैं तो ये पहली सिलाई आपको इसी तरह से धीरे से निकाल लेनी है। तो मैं इस सिलाई को बुनकर कंप्लीट करूँगी, फिर आपको दूसरी सिलाई भी बताऊंगी। उस सिलाई को भी इसी तरीके से बुन लेना है। दोनों साइड से एक जैसी सिलाइयाँ बुनते हुए इस डोरमैट को हमने बनाया हुआ है। तो ये देखिए, इस तरह से हम बुन लेते हैं।
तो ये देखिए पूरी सिलाई हमने एक बुनकर कंप्लीट कर ली है इस तरह से। अब आते हैं दूसरी साइड में। तो दूसरी साइड में भी हमें इसी तरह से बुन लेना है। तो हमने साइड का फंदा उतार लिया है और अब हम इस तरह से अंदर की साइड को सिलाई डालते हुए दूसरे फंदे को इस तरह से हम बुनेंगे। अंदर साइड से सिलाई डालेंगे और इस तरह से निकाल देंगे। बहुत आसान तरीके से इसे बनाना है। तो इस तरह से हम ये दूसरी सिलाई भी कंप्लीट करेंगे और दोनों साइड से एक जैसी सिलाई बुनते हुए इस डोरमैट को कंप्लीट करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड की सिलाई हमने आपको बनाकर बता दी है। दोनों साइड से एक जैसी सिलाई हमने बुनी है और इस तरह से ये बुनते हुए हमने इतना कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद में ये देखिए पूरा हमने कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर मैंने अलग अलग कलर लगाए हैं। जितना दुपट्टा था उतना मैंने एक जगह पर लगा दिया है। आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी चार चार या छः छः की पट्टी बनाते हुए भी इस डोरमैट को बना सकते हैं। अब हम इसे क्लोज़ कर लेते हैं। तो देखिए दो फंदे लेंगे, दो का एक कर देंगे। फिर जो बचा हुआ फंदा है उस फंदे को फिर इसी सिलाई में लेंगे और फिर से दो का एक कर देंगे। अब जो इस सिलाई में फंदा है उसे हम लेंगे और इसी सिलाई में रखते हुए दो का इस तरह से एक कर देना है। फंदा उसी तरीके से बुना जाता है जिस तरह से आप नेटिंग वाले वो फंदे बुनते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसे बंद कर लेते हैं। तो देखिए, इस तरह से ये सारे फंदे बंद हो जाएँगे और आपका डोर मैट बनकर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये डोर मैट आसान तरीके से मैंने बनाना बताया है, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए, हमारा डोर मैट बनकर कंप्लीट हो चुका है। जितना भी कपड़ा है आपके पास, थोड़ा कपड़ा है तो थोड़ा बना सकते हैं। अगर आप इस तरह की चाहें तो आप दरी भी बना सकते हैं, जैसे कि पचास पचास फंदे की पूरी लंबी तीन पट्टियाँ बना लेंगे तो आपकी बिछौने जैसी दरी बनकर कंप्लीट हो जाएगी। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।